ये जो one rank one pension है, ये जो कम उम्र में जो डिस्चार्ज आ जाते हैं, पेंशन आ जाते हैं, ये one rank one pension उनके लिए है, क्योंकि भारतीय सेनाओं में प्रति साल साठ हज़ार से अस्सी हज़ार के तकरीबन पूर्व सैनिक रिटायरमेंट होते हैं, वो लोग कम उम्र में होते हैं।
भाई साहब, किसी के चेहरे पे नहीं लिखा है मैं चोर हूँ, डाकू हूँ, ये हूँ, वो हूँ, क्या करता हूँ, क्या नहीं करता हूँ। ये तो जैसे हम पंजाबी में कहावत है, हंड सी ते रंग कड़ सी। जब भी कपड़ा खरीदते हैं, जब वो यूज़ होगा तब पता चलेगा कि ये कपड़ा निकला कैसा।
जो कि गुलामी प्रथा जो भी सेना के अंदर चल रहा है, डेढ़ लाख से ऊपर सेवादार आज घरों में काम कर रहा है। ऐसे भी कई सैनिक है हमारा देश के अंदर सर्वे करके देखना, पाँच साल छः साल में सेवादारी नहीं करेंगे, हम आपके घर का काम नहीं करेंगे करके जिसने बोला है उसी को डिसऑर्डरली बिहेव, जो आदेश का पालन नहीं किया उसी के ऊपर उनको बाहर भेजा है।
बहुत स्वागत आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ सुदीप राजपूत। आज हम खड़े हैं जंतर मंतर पर, जहां हमारे देश के जो जवान हैं, आर्मी के जवान हैं, वो लोग यहां पर धरने पर बैठे हैं, जिनका न कोई त्यौहार होता है न कोई तीज होती है, जिनके लिए दिन रात एक बराबर होती है। जो जंगलों में जाते हैं और उनको ये नहीं पता कि आगे कुआं है या आगे खाई है, जिनको ये पता नहीं होता कि अगले दिन त्यौहार पे हम घर पे जाएंगे नहीं जाएंगे, अगली दीपावली हम घर पे जाएंगे नहीं जाएंगे, अपने बहन बेटे के लिए कपड़े मिठाई लेकर जाएंगे नहीं जाएंगे। हम आप घर से निकलते हैं, हमारे आपके माँ बाप साफ तौर से कहते हैं बेटा रास्ते उबड़ खाबड़ होंगे बचा के जाना, लेकिन इनको उस जगह पर कहने वाला कोई नहीं होता। तो हमारे साथ में मौजूद हैं, क्या नाम है आपका?
मेरा पूर्व सैनिक कपिल फौजी है और मैं सबसे पहले News World India को मैं धन्यवाद करता हूं और आप पत्रकारों को भी धन्यवाद करता हूं और आपके दर्शकों को भी मैं धन्यवाद करता हूं। सर
क्या मांग आपकी? आप लोग यहाँ पे कई दिनों से धरने पर बैठे हैं, क्या कोई मीडिया यहाँ पर पहुँची या कोई सरकार का नुमाइंदा यहाँ पर पहुँचा, या आपकी बातें सरकार तक क्यों नहीं पहुँच पा रही हैं?
सर देखो, सबसे पहले हम चलते हैं जो भारतीय सेनाओं में है, तीनों सेनाओं में, उसमें 97% जो संख्या बल होती है वो छोटे रैंक की होती है, जवान जेसीओ रैंक की। उन्हीं का 20 फरवरी से यहाँ आंदोलन चल रहा है, जो पंजाब की सबका सैनिक संघर्ष कमेटी ने इसकी शुरुआत की थी। आज तकरीबन इसको 220 दिन के करीब हो गए। और ये मतलब, अ, भारत का एक इतिहास है कि किसान आंदोलन के बाद में कोई इतना बड़ा धरना चला और ये एक सांकेतिक धरना है 10-15 आदमियों से। उसके बाद में हम पूरे देश में भी कॉल करते हैं और लगातार 8 महीने के दौरान हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, चाहे वो हमारा कश्मीर हो, चाहे उत्तराखंड हो, चाहे हिमाचल हो, चाहे हमारा कर्नाटक हो, तमिलनाडु, हरियाणा हो, पंजाब हो, उड़ीसा हो, बंगाल हो, उनमें सब में प्रोग्राम हुए। अलग-अलग हमने, अ, सभी ने एक जुलूस मार्च की शक्ल में हमने सांसदों को, पूरे देश के साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ सांसदों को मांग पत्र भी दिए, हमने डीसी के माध्यम से भी दिए। और यहाँ जंतर मंतर में बीस फरवरी से जब हमने इस आंदोलन की घोषणा करी तब हमने बहुत बड़ी रैली निकाली थी। उसके बाद में यहाँ जो लास्ट जो हुई वह तेईस जुलाई की जो रैली हुई वो भी सबका कमेटी की तरफ से हुई बहुत बड़े लेवल पे। पर सरकार है कहीं ना कहीं जो कहते हैं कि हम अठारह अठारह घंटे काम करती हैं, वो आंखें बंद करके सो रही है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। दूसरी बात, हम बैठे क्यों हैं सर? क्योंकि देखो सर, जो one rank one pension जिसके ऊपर ये सरकार आई कि आप को याद हो, पत्रकार मुद्दे हैं आप, कि पंद्रह सितंबर 2013 को एक रेवाड़ी में रैली हुई थी, जिसके अंदर माननीय उस समय के पूर्व मुख्यमंत्री गुजरात ने एक वादा किया था कि मैं, हमारी जब सरकार आएगी तो one rank one pension देंगे। उन्होंने one rank one pension दी, पर उस one rank one pension में अट्ठासी परसेंट जो पैसा है वो एक वर्ग को चला गया, जो ऊपरला वर्ग है, जो सेना के अधिकारी हैं उनको चला गया। और जो कोश्यारी कमेटी ने जो सिफारिश की थी कि ये जो one rank one pension है, ये जो कम उम्र में जो डिस्चार्ज आ जाते हैं, पेंशन आ जाते हैं, ये one rank one pension उनके लिए है। क्योंकि भारतीय सेनाओं में प्रति साल साठ हज़ार से अस्सी हज़ार के तकरीबन पूर्व सैनिक रिटायरमेंट होते हैं, वो कम उम्र में होते हैं, पैंतीस साल में, छत्तीस साल में, सैंतीस साल में, इतने में वो रिटायरमेंट हो जाते हैं, तो उनकी पेंशन बहुत कम होती है। तो वो पेंशन के लिए हम बैठे हैं कि इसके अंदर हुआ कैसे। अगर मैं हम बात करूं कि 2006 में एक जो नायक होता है जो छोटे रैंक का, उसकी जो पेंशन थी वह थी चार हज़ार छियालीस रुपये, और वहीं पर एक लेफ्टिनेंट कर्नल की जो पेंशन थी वह थी चौदह हज़ार छः सौ रुपये। आज जो चौदह हज़ार छः सौ रुपये ले रहा था, आज 2023 में वो पचानवे हज़ार से ज़्यादा पेंशन ले रहा, और जो चार हज़ार छियालीस रुपये ले रहा था वो बीस हज़ार में पूछा, जबकि वो one rank one pension थी जवानों के लिए। अगर हम बात करें एक सैनिक विधवा की, तो सैनिक विधवा की 2006 में जो पेंशन थी वह थी सिर्फ पैंतीस सौ रुपया, और वहीं पर एक लेफ्टिनेंट कर्नल की विधवा की पेंशन थी अट्ठावन सौ अस्सी रुपया। आज वो पैंतीस सौ रुपये से वो विधवा ले रही है साढ़े बारह हज़ार रुपये, और जो अट्ठावन सौ रुपये थे वो आज हो गए अट्ठावन हज़ार रुपये प्लस डीए, मतलब सत्तर हज़ार से ज़्यादा। डिसेबिलिटी पेंशन में बहुत बड़ा गैप है। अगर एक जवान दुश्मन देश से लोहा ले रहा है और कहीं उसको एक्सीडेंट में वो दिव्यांग हो जाता है, उसकी आंखें चली जाती है बारूद में या माइन से, किसी भी तरह से लगा लो, या हाथ पैर को बहुत बड़े चोट पहुंचती है या हाथ पैर नहीं रहते, तो उसको डिसेबिलिटी पेंशन मिलती है हर महीने। वार इंजरी की बात कर रहा हूँ मैं, अट्ठारह हज़ार रुपये। और वहीं पर अगर किसी अधिकारी को ये चोट लग जाती है तो उसको जो पेंशन मिलती है वो दो लाख चौवन हज़ार रुपये। यहाँ असमानता है, यहाँ अधिकारों का दमन है, मतलब एक तरह से जो समानता के अधिकार बाबा भीमराव भीमराव अंबेडकर के संविधान ने दिए हैं, उनका एक तरह से पीछे धकेले गए। तो इन्हीं चीज़ों को लिए हम लेके बैठे हैं। मिलिट्री सर्विस पे एक रिस्क बढ़ता है कि रिस्क बढ़ता की है कि मिलिट्री की सर्विस करने वाले, जैसे आप सिविल में देखते होगे, बैंक बैंक वाले हो गए, पटवारी हो गए, अध्यापक हो गए, बहुत सारे कर्मचारी बिजली विभाग के, पीडब्ल्यूडी के, वो पंखे की नौकरी करते हैं, कमरे में बैठते हैं। पर जो मिलिट्री है वो बॉर्डर के ऊपर रहते हैं, दुश्मन से लोहा लेते हैं, ग्लेशियर में रहते हैं, रेगिस्तान में रहते हैं, तो एक वर्दी पहनने का एक अलग है उनके लिए भत्ता। तो आप ये देखो कि एक जो अधिकारी है उसको पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये मिल रहे हैं और एक जवान को बावन सौ रुपये, जबकि इसमें
बिल्कुल, आपका सीधी साफ साफ तौर से कहना यह है कि जो आर्मी के जवान या जो सैनिक ग्लेशियर में या तपती धूप में जाड़े गर्मी को बिना देखे हुए देश की सेवा करते हैं, उनको कम मिलता है और जो अधिकारी बैठ के ऐसे मज़े लेते हैं उनको आपसे ज़्यादा मिलता है। तो क्या ये साफ तौर से आप कह सकते हैं कि आपके अंदर जो बैठे जवान हैं या आपके अंदर जो ऑफिसर हैं वो इस बात को सुन नहीं रहे हैं?
सर ये तो सुननी तो वैसे तो हमारे तीनों सेनाओं के जनरलों को सुननी थी कि उन्होंने ये जो भेदभाव था ये पहले ही समाप्त कर लेना था, क्योंकि जो रूढ़िवादी प्रथाएं हैं वो अंग्रेज़ों की देन है। क्योंकि भारतीय जब देश आज़ाद हुआ तो भारतीय सेना तो 200 साल से बनी हुई थी, अंग्रेज़ों ने तो यहीं पे आके बनाई थी, अंग्रेज़ तो ज़्यादा नहीं आए, एक लाख छप्पन हज़ार के करीब आए थे, पर सेना बहुत बड़ी थी उनकी, और वो सेना थी यहाँ भारतीयों की, जो हम भारतीयों को भर्ती करके किया। तो जैसे ही देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो उनकी जो भेदभाव थी या रूढ़वादी थी, जो उनकी प्रथाएं थी, वो सेम इन्होंने भी चलती कर दी। जब
यानी कि देश अपना आज़ाद हो गया, लेकिन जो उनका था कि फूट डालो फूट डालो राज करो, वो चीज़ें अभी चल रही हैं,
राज करो। चल रही है। अ- अ- अगर हम आर्मी लॉ की बात करें, मिलिट्री लॉ की बात करें, तो वो 1911 में बनाए गए थे। उससे पहले वो 1870 के करीब जो इंग्लैंड वाले थे जिन्होंने यहाँ कंपनियाँ बनाई, उन कंपनियों में गार्ड खड़े करे, तो उन गार्ड के लिए वो कानून बनाए थे। वो फिर उन्होंने उसको पक्का करा 1911 में मिलिट्री लॉ को, और जैसे ही ये देश आज़ाद होया तो उसको आर्मी एक्ट 1950 कर दिया गया। मतलब आज हम जहाँ अमृतकाल कर रहे हैं, और आपने देखा होगा केंद्र सरकार कहती है कि ये जो पुराने कानून हैं अंग्रेज़ों के, हमने ये टोकरी में डाल दिए। पर आज हम आपके चैनल के माध्यम से भी कहना चाहते हैं कि अगर भारत सरकार जो अमृतकाल बना रही है, तो एक हम पिचहत्तर साल हो गए देश को आज़ाद हुए, और बी ट्वेंटी जी ट्वेंटी भी करवा रहे हैं, पूरे में व्याख्यान कर रहे हैं पूरे देश में, तो उसको आज भारतीय सेना अधिनियम लेके आना चाहिए, क्योंकि जो वो कानून है उनके अंदर एक वही व्यक्ति तो शोषण करने वाला है, वही जजमेंट देने वाला है, वही न्याय करने वाला है, तो आप कहीं अपील करने का अधिकार ही नहीं। तो वो चीज़ें आज के समय में नहीं नहीं होनी चाहिए, वो पीछे हटानी चाहिए उन चीज़ों को, इसीलिए बैठे हैं।
अच्छा, क्या आप आप अपनी ये सारी बातें जो आपके ऊपर अधिकारी बैठे हैं, आपके ऊपर जो बड़े अधिकारी बैठे हैं, क्या आप लोगों ने उनसे ये बात पहुंचाने की कोशिश की, अपनी बात रखी उनके सामने?
सर ये साढ़े चौदह साल से सबका सैनिक संघर्ष कमेटी इस संघर्ष कर रही है, और करीब करीब चौदह आंदोलन है इतने, और इसके अंदर बहुत हैं, जैसे माननीय राष्ट्रपति से इच्छा मृत्यु मांगनी हो, टंकियों पर चढ़ के आत्महत्या की कोशिश करनी हो, रेलवे को रोकना हो, मतलब सब कुछ संविधान के दायरे में शांतिपूर्वक। जब कोई भी बंदा तंग हो जाता है, जब सरकार आंख मूंद लेती है, तो आपने भी पता किसी को जगाने के लिए आपको सांकेतिक कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो अभी जैसे <clears throat> 20 सितंबर को संसद घेराव की कॉल थी एक सांकेतिक, कि भाई जो सो रहे हैं संसद में बैठे हुए, तो उनको मालूम हो कि आठ महीने से जंतर मंतर पे भारतीय सेनाओं के सैनिक बैठे हैं और पूरे देश में रैलियां निकाली जा रही हैं, जुलूस मार्च निकाले जा रहे हैं। आप सो क्यों कैसे सकते हो जब आपके सैनिक रोड के ऊपर बैठे, तो आप सो नहीं सकते। आपके माध्यम से फिर मैं आपके चैनल के माध्यम से भारत सरकार तक ये बात पहुँचाना चाह रहा हूँ कि ये भी आपके ही सैनिक है जिन्होंने बैसठ पैंसठ इकहत्तर की लड़ाइयाँ लड़ी हैं, करीगल में विजय दिलाई है, और आज भी मोर्चा ले हुए हैं। तो आज भी हम कहीं ना कहीं इस भारत माता की छाती को गौरवान्वित कर रहे हैं। तो आज इस, आज इनको सोचना चाहिए राजनीतिक पार्टी को भी कि जब वोट आप लेते हो तब तो आप कहते हो मेरे सैनिक मेरे सैनिक।
बिल्कुल आपने सही कहा कि जब आप वोट लेते हो तो 2024 में लोकसभा चुनाव भी है, सरकार के पास पूरा समय है कि जाके रैलियां कर रहे हैं, सांसद विधायक उनके लगे हैं, अपने प्रचार करने में लगे हैं।
हम्म।
तो आपको क्या लगता है कि आपके इस धरने से 2024 चुनाव में कुछ असर पड़ेगा, या आपको ये लगता है कि अगर कोई और सरकार बनती है तो बात आपकी सुनी जाएगी? तो आप इस पूरे समीकरण को किस तरीके से देखते हैं?
देखो सर, मैं इस सवाल से भागूंगा नहीं। वैसे हम बीजेपी राजनीति, बीजेपी हो कांग्रेस हो, इसकी हम राजनीति में नहीं जाते। आज तक हमने किसी को भी मंच और माइक नहीं दिया। यहाँ पे कांग्रेस के भी बड़े बड़े लीडर आना चाह रहे थे, यहाँ बहुत सारे आने चाह रहे थे, पर मैं आपके ये सवाल बिल्कुल है, जायज़ है, क्योंकि देखो सैनिक खाली हाथ यहाँ से जाएंगे तो बिल्कुल प्रभाव पड़ेगा। और आठ महीने में जो हमारे 28 लाख पूर्व सैनिक हैं उनके पास में एक चीज़ तो चली गई, जागरूकता, कि वो अपने हकों के बारे में जान गए कि ये हक हमारे जायज़ हैं, संविधान के दायरे में हैं। अगर वो खाली हाथ जाएंगे तो इसका प्रभाव पड़ेगा। जो संविधान का चौथा स्तंभ बोलते हैं मीडिया, क्योंकि मीडिया जब तक कमियां नहीं निकालेगा किसी भी पॉलिसी में या सरकार की आलोचना नहीं करेगा कि गरीब तबके तक वो योजना क्यों नहीं गई, क्योंकि मीडिया का रोल होता है कमियां निकालना। अच्छी चीज़ भी अगर सरकार लेके आई है तब भी उसमें कमियां निकालने का मीडिया का कर्तव्य होता है, उसकी नैतिक जिम्मेवारी होती है, तभी सरकार के पास में वो चीज़ें जाती है। पर ये आपने देख लिया आप मीडिया का क्या हाल है, और मेरे से ज़्यादा आप जानते हो, पत्रकार मुद्दे होते हो। मैं आपको धन्यवाद करता हूँ सर।
हम आप अपने घरों में अमन चैन की सांस तभी ले पाते हैं जब हमारे देश के जवान, हमारे देश के सैनिक बॉर्डर पर खड़े होकर तपती धूप में, जलती गर्मी में, लूह में वो देश की सुरक्षा करते हैं। हम आप एसी में बैठकर मज़े लेते हैं, लेकिन आज जो यहाँ पे प्रदर्शन करने बैठे हैं सैनिक, उनकी जो पीड़ा है वो शायद सरकार तक नहीं पहुंच रही है। और किस कारण से नहीं पहुंच रही है, जबकि इनका कोई बहुत बड़ा मुद्दा भी नहीं है। इनकी सिर्फ इतनी मांग है कि साहब आप रिटायर्ड तीन जज बैठा दीजिए, उनके सामने हमारी मांग रख दीजिए, वो फैसला कर देंगे। बहुत बड़ी मांग नहीं है इनका, बस एक मांग है कि one rank one pension, यानी कि एक समानता के साथ सबके साथ चलें। सरकार लगातार कहती है कि इस देश में सभी लोग एक समान हैं, लेकिन फिर इतना भेदभाव क्यों किया जाए इन लोगों के साथ? हमारे साथ तलवार साहब मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत आपका। सर, अ, समस्या क्या आपकी और इस समस्या को सरकार सुन क्यों नहीं रही है?
धन्यवाद साहब। समस्या जो है वो हमारी one rank one pension की है। उसके बारे में हम और भी काफ़ी सारी समस्याएं हैं जिसके बारे में हम सरकार से लिखते रहे हैं, उनसे बातचीत का मौका नहीं आ पाया। और जो हमारी समस्या है उसके ऊपर सरकार इसलिए चुप है कि समस्या जेन्युइन है, और सरकार अगर उसके ऊपर बातचीत भी करेगी, शुरू करेगी, तो उसको झुकना पड़ेगा और सरकार को अपनी गलती माननी पड़ेगी। और ये जो मोदी सरकार है, हमारी केंद्र सरकार, मोदी सरकार नहीं कहूँगा, केंद्र सरकार जो है, ये किसी अहम के अंदर दबी हुई है या क्या है कि ये लोग जो हैं मतलब अपना दम नहीं छोड़ना चाहते, इसलिए ये आगे नहीं आ पा रहे। और प्लस जिस प्रकार का इन्होंने पिछले आठ नौ साल में काम किया है कि कोई भी धरना प्रदर्शन हो, कुछ हो, उसको तोड़ने की कोशिश की है, बजाय इसके कि उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की। एक चीज़ होती है कि किसी संस्था के आपको अगर कोई धरना प्रदर्शन कुछ कर रहे हैं, कुछ मांग है, तो उसे पूरा करने की तरफ या उसके बारे में बातचीत करें और आगे बढ़ें। उसकी बजाय जो लोग इकट्ठा हुए हैं उनको तोड़ने का इनका ज़्यादा ध्यान रहता है। वही चीज़ उन्होंने हमारे साथ भी की है। और हमारे बीच में से काफ़ी सारे लोग हैं जो हमारे फाउंडर मेंबर्स हैं, दस बारह जो हैं, छब्बीस में से दस बारह जो हैं वो बीजेपी के पास बिक के और उस तरफ चले गए हैं, उनके कहने के ऊपर चल रहे हैं। बीजेपी का पट्टा उन्होंने अपने गले में डाल लिया है। तो आपको पता ही, जिसके गले में पट्टा पड़ जाए तो उसे पालतू कहा जाता है। तो अब वो उन्हीं की भाषा बोल रहे हैं, उन्हीं के द्वारा दिए गए काम करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे यहाँ पे फूट डालने की कोशिश की है उन्होंने, लेकिन हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता है कि ऐसे लोग आते हैं। अभी इलेक्शन का टाइम आ रहा है, इसलिए ये जल्दी भाग गए, नहीं तो ये सालों हमारे साथ लगे रहते और हमारी नींव में जो है ये नमक वाला पानी डालते रहते, और जब हमें होश आता तब तक हमारे जो है बिल्डिंग गिर जाती, तभी होश आता, उससे पहले ना आता।
अच्छा, आपने कहा कि धरना प्रदर्शन होता है उसको सरकार तोड़ने काम करती है, यानी कि आपकी समस्या का समाधान वो नहीं करना चाहती है, उसको सीधे जड़ से निकाल देना चाहती है। आपने ये भी कहा कि कुछ लोग हैं, आठ दस लोग या दस पंद्रह लोग जो बीजेपी का पट्टा पहन चुके हैं, वो आपकी नींव में नमक डालते, नींव आपकी ढह जाती और आपको पता ना चलता। तो सर, क्या आप उन लोगों को नाम बता सकते हैं कि जो आपके साथ इतना बड़ा विश्वासघात कर रहे हैं आपके साथ रहकर?
हमारे पूर्व अध्यक्ष जो हैं, जिनको कि हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी ने सर्वसम्मति से बाहर निकाल दिया है, अर्जुन सिंह राठौड़ हैं, जिनका कि सबसे पहला नाम आता है, सूबेदार रिटायर्ड हैं आर्मी से। दूसरे जो हैं अपने आप को तोपची कहते हैं, ले वो मतलब अपने आप को जो है तोपची लिखते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि उन्होंने अपनी तोप जो है अपने ही जवान भाइयों के ऊपर और जो वीर माता बहनें और विधवा बहनें हैं उनके ऊपर चला मारी है। अपनी तोप जो है कहीं और लगाने के बजाय अधिकारियों और पॉलिटिशियंस के कहने पे हमारे ही ऊपर चलाने की कोशिश की है। उसके साथ में एक कैप्टन लोकेंद्र सिंह हैं, ऑनरेरी कैप्टन लोकेंद्र सिंह हैं, एक सरकार के अंदर ही कल्चर मिनिस्ट्री के अंदर क्लास वन गेस्टेड अफसर हैं राजदीप वर्मा, नेवी से रिटायर्ड हैं, उन्होंने इसके अंदर साथ दिया है। फिर एक बैंकर हैं जो कि बैंक में काम करते हैं, उनका नाम है वारंट अफसर, एयरफोर्स से रिटायर्ड हैं, वारंट अफसर हैं पवन कुमार सैनी। फिर एक पीपी गौतम हैं। ये लोग यहाँ आठ महीने में दिल्ली में रहते हैं। इसको छोड़ दीजिए आप अपने राठौड़ साहब को, तो बाकी सारे तीनों दिल्ली में रहते, तीनों चारों, और ये आठ महीने में आठ बार नहीं आए हैं यहाँ पर। जबकि हमने इन लोगों पर विश्वास करके इन लोगों को यहाँ लेके आए थे, हमने इनको जो फाउंडर मेंबर्स हैं उसके अंदर ज्वाइन कराया, क्योंकि भाई साहब किसी के चेहरे पे नहीं लिखा है मैं चोर हूँ, डाकू हूँ, ये हूँ, वो हूँ, क्या करता हूँ क्या नहीं करता हूँ। ये तो जैसे हम पंजाबी में कहावत है, हंड सी ते रंग कड़ सी। जब भी कपड़ा खरीदते हैं, जब वो यूज़ होगा तब पता चलेगा कि ये कपड़ा निकला कैसा। तो वही बात हमारे साथ हुई कि इतना हमारा शुक्र है भगवान का कि पाँच महीने के अंदर हमें जो है इनकी असलियत पता चल गई। और धरना जो तोड़ना चाहती थी बीजेपी वो आज भी कायम है। जो एक केंद्र सरकार धरना तोड़ तोड़ना चाहती थी वो आज भी कायम है। हम बैठे हुए हैं, हम पहले भी सांकेतिक धरना कर रहे थे, आज भी सांकेतिक धरना कर रहे
अच्छा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की बात कर लें, क्या आप उनके पास गए या आपने कोई लेटर उनके पास भेजा, वो मामलों के संज्ञान में लिए? क्योंकि वो भी तो बड़े बड़े दावे करते हैं, बड़े बड़े वादे करते हैं, सबको एक समान की बात करते हैं, वो कहते हैं कि भारत देश में सब एक समान है। तो आखिर जो देश की सेवा कर रहा है वो दुनिया को मतलब अपने देश को इसलिए कर रहा सेवा कि वो कष्ट ना रहे, और आज की डेट में वही फौजी वही सैनिक इतने कष्ट में घूम रहा है। तो रक्षा मंत्री साहब की बात हुई सब मैटर पे लेके?
हैं। रक्षा मंत्री से इस समय इन आठ महीनों में हमारी बात नहीं हुई है बिल्कुल भी, लेकिन हाँ, जो ये लोग हमको छोड़ के गए हैं, इन लोगों का ही एमपी जो है यहाँ का बागपत का, तो वो लेके गया था इनको। तो वहाँ भी जो भी पहले भी मिल के आए हैं अपने तौर पर, जो उनके इलाके के लखनऊ वगैरह के हैं वो लोग मिल के आए हैं, तो उन्होंने भी आके यही कहा है कि एक घंटा बैठ के बात की है मैंने राजनाथ सिंह से, और आखिर में जब पूछा कि क्या बात है, आप कुछ कर क्यों नहीं रहे हैं, तो वो ऐसे उंगली ऊपर उठाते हैं राजनाथ सिंह। क्या कारण है कि जो ऊपर बैठा है वो कहेगा तभी होगा, यानी सीधा के सीधा प्रधानमंत्री के ऊपर बात जाती है, और जो रक्षा मंत्री हैं वो सिर्फ जो वो कहते हैं उस कागज़ के ऊपर साइन करने के लिए वहाँ पर हैं, और कोई कारण नहीं कर
यानी कि आपका कहने का मतलब ये है कि जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हैं वो नाम के रक्षा मंत्री हैं, चला कोई और रहा है, वो ऊपर इशारा करते हैं मोदी जी के ऊपर।
नाम के रक्षा मंत्री चला वही बस मोदी जी के ऊपर ऊपर इशारा तो
सर चौबीस में चुनाव भी तो है, आपके पास अच्छे वोट बैंक भी हैं लगभग पाँच करोड़, और अभी सर बता रहे थे लगभग 140 लोकसभा सीटों पर आप अपना प्रभाव भी रखते हैं, चाहे यूपी हो, चाहे उत्तराखंड हो, चाहे झारखंड हो, चाहे मध्य प्रदेश, चाहे राजस्थान हो।
बिल्कुल रखते हैं।
तो आपको लगता है कि अगर पार्टी चेंज हुई या सरकार चेंज हुई तो आपकी बातों को सुना जा सकता है?
देखिए, ऐसा है कि हम किसी बीजेपी या कांग्रेस के ना तो साथ हैं ना विरोध में हैं, ठीक है साहब, किसी पॉलिटिकल पार्टी के, क्योंकि हम लोग 2009 से हम लोग 2009 से कर रहे हैं। 2009 में तो मोदी जी नहीं थे, ये तो चीफ मिनिस्टर थे वहाँ पर, तो मोदी जी वहाँ पर थे 2009 में, तो हम तब से लगे हुए हैं। तो हमने कांग्रेस के टाइम पे भी किया, तो कांग्रेस ने जाते जाते जो है ओआरओपी की बात की, और कांग्रेस ने जो बात की थी वो एक सही बात थी। जो कांग्रेस बोल के गई वो एकदम सही बात थी। उसका कारण ये था कि जो कांग्रेस के ज़माने में एक कमेटी बिठाई गई थी जिसकी अध्यक्षता बीजेपी के कोश्यारी साहब ने की थी, जो आजकल महाराष्ट्र के गवर्नर हैं, बीजेपी के हैं, मानते हैं ना आप।
हमारे साथ गोपाल कृष्ण जी मौजूद हैं, जो आर्मी के रिटायर्ड जवान हैं। आप सोचिए ज़रा कि जब जवान थे, यानी कि जब ये सेवा कार्य कर रहे थे, देश की सुरक्षा जब कर रहे थे, तब भी ये घर से बाहर थे। आज घर से बाहर हैं क्योंकि अपने ही भाइयों के लिए, अपनी ही सेना के लिए ये लड़ाई लड़ रहे हैं, ये प्रदर्शन कर रहे हैं। तो ये वाकई में अपने आप में बहुत शर्मसार करने वाली घटना ये है। क्यों? क्योंकि जब तक ये सेवा कार्य कर रहे थे तब भी बाहर और आज भी बाहर। वहाँ भी इनको ना घर था ना कोई ठिकाना था, यहाँ भी ना कोई घर ना ठिकाना है। आप देख सकते हैं कि पेड़ के नीचे बैठे हैं, एक चटाई डालकर बैठे हैं। सर, क्या मांग आपकी है और आप, आपकी मांगें अभी तक सुनी क्यों नहीं गई?
सबसे पहले मैं आपके दर्शकों को मेरा नमस्कार, आपके चैनल को मेरा नमस्कार, जो कि हमारा आवाज़ आप जो लोगों को तक पहुंचाने के लिए कोशिश कर रहा है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो हमारा मांग है, मुख्य मांग हम ओ आर ओ पी बोलता है, लेकिन इससे भी कई चीज़ें हमारा जो छुपी हुई बात भी कही है, जो आज हमारा 221 दिन हो चुका है, आठ महीना प्रवेश कर दिया हमने, तभी से हम बैठे हैं। स्टेज का संचालक के रूप में मैं ही काम कर रहा हूँ, मैं केरल का निवासी हूँ, जो कि विसंगति बहुत है हमारे साथ में, गुलामी बहुत है हमारे साथ में, लेकिन आम पब्लिक नहीं जानता इसके बारे में, जो कि हम लोग ऐसे ही हम अपना ज़िंदगी जीवन लीला ख़त्म करके चला जाता है। लेकिन आज़ाद हिंदुस्तान है, हमारा देश आज़ादी का अमृत महोत्सव तक मनाया, हर घर में तिरंगा, घर घर में तिरंगा, सब आपने देखा है। लेकिन तिरंगा तो सैनिक का आन शान है, अगर तिरंगा अगर लहराता है वो हमारा श्वास से ही वो चलता है। लेकिन हमारा साथ में बहुत बड़ा छल हुआ है, जो ओ आर ओ पी के नाम लेकर आपने सुना होगा, जो 40-50 साल से ओ आर ओ पी का मांग करते जो पूर्व सैनिक, जो कि एक टाइम ऐसे थे, मैं आपको उसको थोड़ा सा पीछे जाना पड़ता है, जो 1973 तक जो सेना में जो सर्विस कर कर जाता है, उनका आखिरी वेतन का बेसिक जितना होता है उसका 73 परसेंटेज उनको पेंशन के रूप में दिया जाता है। जो इसलिए दिया जाता है जो निचले रैंक वाले के लिए, जो हमारा अफसरों के लिए नहीं है। निचले रैंक वाला इसलिए है, जो हम लोग अठारह को उम्र में सेना में चले जाएंगे, उसका बाद हम लोग सेना से सेवानिवृत्त होंगे नब्बे परसेंटेज लोग अड़तीस को उम्र में। जो कि सेवा जो अपना सैनिक युवा होना चाहिए, आप जवान कहते हैं तो लड़ने के लिए जवान चाहिए, युवा होना चाहिए, जो सेना का आयु बड़ा नहीं होना चाहिए। ये पूरा वर्ल्ड में रिकॉर्ड है, जो कि हर वर्ल्ड का सेना में ऐसे ही होता है, क्योंकि गुद्दम गुद्दम लड़ाई कोई बुढ़े से नहीं हो सकता।
जो आर्म फोर्स में हो सकता है, पैरामिलिट्री में हो सकता है, स्टेट पुलिस में हो सकता है, लेकिन सैनिक में नहीं हो सकता है। तो ऐसे में सेना को जो आयु कम करने की वजह से हम लोगों को नब्बे परसेंटेज लोगों को अड़तीस के चालीस की उम्र में आना पड़ता है। तो हम लोग उस टाइम पर सेना के अंदर बहुत रूल है, मैं आपको ये भी बता रहा हूँ, पच्चीस की उम्र में ही हम शादी कर सकता है, उसको पहले हम नहीं कर सकता है। अठारह साल का उम्र जो क्रॉस किया उसी लड़की से शादी कर सकता है, ये भी हमारे लिए रूल है। तो मान लो मैं सेना में अठारह साल की उम्र में गया, सात साल का बाद मेरा शादी हुआ पच्चीस की उम्र में, अड़तीस की उम्र में मैं निकल के आ रहा है, तो मेरा बच्चा फ़ायदा हुआ होगा। मेरा बच्चा उस टाइम पर एक क्लास में, उसका दूसरा बच्चा नर्सरी में पढ़ रहा होगा, तो उनका अंगुली पकड़ के हम बाहर निकल रहे हैं, जो कि जो सेना का रूल है उस है। लेकिन इसी के लिए भारत सरकार ने सैनिक कल्याण बना कर रखा है, सैनिक पुनर्वास के लिए बना कर रखा है, कई जो योजना चला कर रखा है। लेकिन हम बाहर आ जाता है, हमें ठगता है, मतलब हमें कोई भी नसीब में नहीं है, क्योंकि हमें नहीं मिलता इतना आसानी से। आम पब्लिक का सोच है इनका सब कुछ फ्री में है। अगर हमको चिकित्सा मिलता है जो हमारा महीना का पेंशन से एक हज़ार रुपये काटता है, वो हमारा जनरल जो रिटायरमेंट होकर आया उसका भी एक हज़ार निकालता है, हमारा भी पेंशन से एक हज़ार रुपये लेता है। हमारा एक कॉन्ट्रीब्यूशन भी होता है, वन टाइम कॉन्ट्रीब्यूशन हमसे कम लेता है, मतलब पैंतीस हज़ार रुपये। जो हमारा जो जूनियर कमिश्नर ऑफिसर जो बोलता है हमारा इसे ही आता है, जो एक ऐसे होता है अड़तीस को उम्र में मैं पेंशन होता है, तो पचास को उम्र में दस परसेंटेज लोग और पेंशन होके आता है, उनको विभिन्न रैंकों मिलता है, उनसे सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ लिया जाता है। अफसरों से एक लाख दस हज़ार रुपये लिया जाता है। अफसर अट्ठावन को उम्र में पेंशन आना शुरू होता है तो बीमारियां लेके आता है, उनका उसी दिन से इलाज शुरू हो जाता है। हम अड़तीस की उम्र में आता है, जो कल मान लो आज मेरा रिटायरमेंट होना है, पिछले हफ्ता मेरा फिजिकल टेस्ट वहाँ हो गया होगा, वहाँ भी हम हर चीज़ में फिट होके ही निकल के आता है। लेकिन बाहर आने के बाद हमारा एक टेंशन शुरू हो गया, अब हमारे बच्चे को स्कूल भेजना है, हमारे पास नौकरी नहीं है, बेरोजगार है। अब आपने देखा होगा धीरे धीरे सैनिकों को कितना आप देख रहा है, जो सिक्योरिटी गार्ड के अलावा कोई नौकरी नहीं मिलता है। लेकिन हर बेल्ट फोर्स के अंदर, या फॉरेस्ट गार्ड में हो या स्टेट पुलिस में हो या सीबीआई में हो, किसी भी जगह पर या एक्साइज डिपार्टमेंट वगैरह होता है, इस में हमारा तीस प्रतिशत का हमारे लिए रिजर्वेशन होता है, लेकिन सब कॉन्ट्रैक्ट बेस में चलता है। कॉन्ट्रैक्टर हमारा अधिकारी ही होता है। और कॉन्ट्रैक्ट के बारे में आपको समझाने की ज़रूरत नहीं, हमारा आधा पैसा तो खा ही लेता है। अगर उसमें कोई श्योरिटी नहीं होता है, मान लो अच्छे काम करेंगे तब जाके तनख्वाह भी मिलेंगे, नहीं तो निकाल के बाहर कर देंगे। तो हम
अच्छा, निकाल के बाहर करता कौन आप लोगों को? जैसे आपने कहा कि मतलब कोई सिक्योरिटी होती है पैसे की, तो बाहर निकाल कौन करता आप लोगों को?
तो उसको प्रोपराइटर, प्रोपराइटर वही है जो अपना अधिकारी, अब सेना का जो हमारा एक डीजीआर डिपार्टमेंट है, जो डायरेक्टर जनरल ऑफ रीसेटलमेंट बोलता है उसको, पुनर्वास निर्देशालय, उन्हीं के अंडर में जो सारे सरकारी डिपार्टमेंट के जितना भी टेंडर्स होता है उन्हीं के पास लेटर जाता है एक कॉन्ट्रैक्ट बेस में, वो किसी कर्नल को किसी जनरल को डिटेल करता है, उन्हीं के अंडर में हम चले जाता है। वो दो साल का टेंडर ले लिया, वो साठ साल की उम्र में आया हुआ है, वो मान लो मेरा तनख्वाह अगर बीस हज़ार रुपया है तो उसमें सिर्फ दस हज़ार वो अपने जेब में डाल देंगे। वो एम्प्लॉई शेयर एक बना कर रखा है, एम्प्लॉयर शेयर बना कर रखा है, जो हमारा जो टेंडर चलाता है, टोटल तनख्वाह जो भी इनको मिलता है उसमें पीएफ भी होता है, सब कुछ होता है। नियम तो बहुत बनाया है, सरकार तो अपना तिजोरी से सब चीज़ें देता है, लेकिन हम तक नहीं पहुंचता है। हमारा पुनर्वास के लिए तो हमारे तक पहुंचना चाहिए, तो हमारे पास नहीं पहुंचेंगे। जो उसको पर, जो ऊपर देखभाल करने के लिए कोई सिस्टम ऐसे नहीं रखा है, क्योंकि अधिकारी बड़ा बड़ा अधिकारी है, अगर मान लो मैं मुंह खोल दिया तो मेरे को नौकरी से निकाल देंगे, तो ये तो संविदा में है। तो ऐसे में यहाँ पर आके हम आंदोलन भी नहीं कर पाएंगे। अभी यहाँ पर आके आंदोलन करेंगे, ये मान लो मैं केरला का है, वहाँ से तीन दिन का सफ़र करके आएंगे, तीन दिन का सफ़र करके वापस जाना है, मैं किसी सिक्योरिटी गार्ड में नौकरी कर रहा होगा, दस दिन वहाँ वहाँ से अलग हो गया तो मैं कहाँ गया पता चल गया तो मेरा वो नौकरी गया। तो ये जो मैं बता रहा हूँ, हम तो बेरोजगार होके बाहर आता है, और सेना के अंदर भी हमारे साथ में ऐसे होता है। हमारे लिए हक सरकार ने बहुत कुछ दिया है, आपने सब सुना होगा, आम पब्लिक भी सुनता है, सेना में खाना भी फ्री है, रहना भी फ्री है, एक बल्ब भी लेने की ज़रूरत नहीं है, हम उनको वर्दी भी लेने की ज़रूरत नहीं, कपड़ा भी ठीक है, सभी जुराब सब कुछ हमको देता है, लेकिन ये सरकार देता है, लेकिन हम तक पहुंचने के लिए हमारा अफसर का दया चाहिए। उनसे हमको
सरकार आपको ये चीज़ें जो प्रोवाइड करवाती है वो भी आपको मिलती नहीं है, उसके लिए भी आपको मतलब जो ऊपर अफसर बैठे हैं वो भी इसमें धांधली कर लेते हैं। मतलब आप खास खास तौर से ये कह सकते हैं कि हमारे एक कहावत है कि दुनिया हारी तो अपना सवारी, यानी कि आप भी कहीं न कहीं अपने सिस्टम में अपने ऊपर बैठे लोगों से आप लोग भी कहीं न कहीं मार खाते हैं।
उसको ऐसे है जो अफसर के साथ में हमने अच्छी तरह मान लो उनका घर का काम भी करने के लिए तैयार हो जाए।
घर का काम करने के लिए आप तो देश की सुरक्षा करने लिए गए हैं, आप घर का भी काम।
बिल्कुल वो बिल्कुल घर का काम करने के लिए हम तैयार हो जाता है तो वो हो सकता है हमें ये सब चीज़ें आसानी से मिल जाएंगी। ये छुट्टी भी हो, अब मान लो सरकार ने तीन महीने की छुट्टी रखा हमको, तीन महीने की छुट्टी, दो महीने का एनुअल लीव है, एक महीने का कैश लीव है। दो महीने का एनुअल लीव दो बार जा सकता है काट काट के, अगर कैश लीव है दो बार जा सकता है, अगर इमरजेंसी है तो अपना छुट्टी ले सकता है। जो कि ब्रिटिश
ये बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं कि देश आपका आज़ाद हो गया, अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, जी ट्वेंटी हो रहा है, लेकिन आप कह रहे हैं कि देश आज़ाद होने के बाद भी ब्रिटिश वाला कानून अभी भी अपने देश में चल रहा है।
बिल्कुल हमारा सेना का कानून जो नाइनटीन नाइनटीन का है, जो आज़ाद का पहले का, उसको ऊपर जो संशोधन एक बार किया है 1934 को, लेकिन फिर भी उसी को कठोर बना कर रखा है। आपको पता गुलाम जो ब्रिटिश हमारा ऊपर गुलामी प्रदा करते थे, तो ब्रिटिश अपना आर्मी में हमको लेते टाइम पर हमें लेंगे तो वो उन्हीं का आर्मी का कानून अलग बना दिया, हमारा अलग बना दिया, हमें गुलाम बना के बना के रखा है। जो हक जो मांगना नहीं है, हम देंगे तब लेना, बनाया हुआ ऊपर से आपको हम देंगे हमारा मेहरबानी से। अगर हमारा जो हमने जो बोल रहा है वो कर रहे हैं। आप अगर मान लो जो ब्रिटिश आर्मी में जो मैं काम कर रहा था, तो मैं हमारा देश के अंदर जो हमारा साथी हिंदुस्तान के अंदर का किसी भी काम को उनके पास जाके बता दे, वहाँ पर फलाना आदमी ऐसे कर रहे हैं, मेरा भाई के बारे में बता रहा हूँ, तो वो सीधा अपना बंदूक लेके उनके पास पहुंचेंगे। यही थे गुलामी, यही तो उस आर्मी का। तो उसी में उन्होंने कुछ प्रमोशन भी बना कर रखा था, जो किसमें अच्छा काम करता है, तो उनके लिए जेसीओ बनाना, junior commission officer. Junior commission officer सिर्फ इंडियन आर्मी में लेंगे, पाकिस्तान आर्मी में लेंगे, बाकी वर्ल्ड का किसी आर्मी में ये रैंक है ही नहीं। जो इनको उनके लिए ज़्यादा काम कर रहे थे, तो इसका मतलब गुलामी प्रथा। आज सेना के अंदर भी, आज भी हमारा सेना में जेसीओ जवान अफसर है, तो यही जेसी जवान से जेसीओ अगर बनना है, वही ब्रिटिश वाला टाइम पर जो किया हुआ वही गुलामी प्रथा, जी सिर्फ बदलाव इतना हुआ है, जो अफसर जो है वो ब्रिटिश का रोल में बैठा हुआ है हमारा। हम उसको, हम लोगों ने नाम दिया है काला अधिकारी, जो हमारा बैनरों में आप देखा होगा, अधिकारी को पूरा हम लोगों ने इसके अंदर काला रंग में लिखा है, अफसर काले दिल वाला, ये सब हमने लगा कर रखा है, आप देख लीजिए।
अच्छा, आपने इस पे लिखा भी है कि सबका सैनिक संघर्ष कमेटी, जो जवान हैं वो सत्तानवे परसेंट है, ऑफिसर वो पचासी परसेंट, यानी कि जो चीज़ें जा रही हैं ऑफिसर के पास वो पचासी परसेंट और वही जवान के पास आपके पास पंद्रह परसेंट पहुँच रही हैं। वो रूम में बैठकर बढ़िया मज़ा ले रहे हैं, एसी का मज़ा ले रहे हैं, बढ़िया सोफा उनके लगा है, और आप कांटों के राहों पे चलते हैं, आप तपती धूप में चलते हैं, आपको ग्लेशियर में भी जाना पड़ता है, आप वहाँ भी जाते हैं जहाँ की हर इंसान रह भी नहीं सकता। हम आप हम हम लोगों को अगर एक ठेस भी लगती है, हम लोगों के मुंह से आ निकलता है, हम लोग चिल्लाते हैं, लेकिन कहीं न कहीं अगर आप लोगों को गोली लगती होगी तो अपने मुंह को आप दबाते होंगे, इसलिए कि सामने खड़ा कोई दुश्मन या छुपा कोई दुश्मन हमारी आवाज़ को सु-, सुन न ले या फिर से मेरे ऊपर अटैक ना हो जाए। लेकिन इन सब के बावजूद भी अगर आपका ये धरना प्रदर्शन जो आप लोग कर रहे हैं लगभग पिछले आठ महीने से, अगर इस पर कोई कार्रवाई नहीं होती, कोई सुनवाई नहीं होती, तो आप लोग अगला कदम क्या उठाने वाले हैं? क्योंकि आठ महीना के दिन छोटा नहीं होता, बहुत लंबा दिन होता है।
देखो ऐसे है, आठ महीने से हम लोगों ने यहाँ पाया है, हमें उखाड़ कर फेंकने, फेंकने में हमने जितना भी मेमोरेंडम सरकार को दिया है उसके ऊपर क्या हो गया, आप इसके बारे में पूछ के कोई फ़ायदा नहीं। उनका मन में ये एम था, जो कि हमारा सरकारी तंत्र में हमारा सेना का अधिकारी रहता है, आपको मैं मिनिस्टर भी रहता है हमारा जनरल वी के सिंह, उस सेना का जो, जो सेना में वो खुद ही चीफ ऑफ आर्मी थे। तो आप सोच सकता है अगर हमारा चीफ ऑफ आर्मी मिनिस्ट्री में होते हुए भी आम आज यहाँ धरना दे रहा है, तो वो हमारा साथ नहीं है। जो कि गुलामी प्रथा जो भी सेना के अंदर चल रहा है, डेढ़ लाख से ऊपर सेवादार आज घरों में काम कर रहा है, डेढ़ लाख से ज़्यादा काम कर रहा है।
डेढ़ लाख से ज़्यादा घरों में काम कर रहे हैं जाके।
ये तीन परसेंटेज लोगों का घर पे जो सैनिक काम कर रहा है, अगर वो सैनिक इच्छुक नहीं है काम करने के लिए, जबरदस्ती उसे करा रहा है, अगर वो नहीं करेंगे तो मैं आपको बता रहा हूँ, मैं तो पेंशन लेके जो पेंशन का विसंगति को गिना के हम यहाँ बैठा हुआ है, लेकिन ऐसे भी कई सैनिक है हमारा देश के अंदर सर्वे करके देखना, पाँच साल छः साल में सेवादारी नहीं करेंगे, हम आपके घर का काम नहीं करेंगे करके जिसने बोला है उसी को डिसऑर्डरली बिहेव, जो आदेश का पालन नहीं किया उसी के ऊपर उनको बाहर भेजा है। वो बाहर आ गया, बस उसको ऊपर कोई देशद्रोही का टप्पा ना लगे, इसलिए तभी भी वो उनको पैर पकड़ता बाहर आते टाइम पर भी, जो कि जो ऐसा कोई केस ना लगाए, क्योंकि बाहर दुनिया उनको पत्थर मारे, इसलिए वो सोचता है ठीक है ठीक है हम अपना मैं ये काम नहीं, तो उस टाइम पर वो बोलेंगे सर मैंने तो सेना का कोई काम के लिए मना तो नहीं किया सर, आपका घर का काम के लिए मना किया। लेकिन वो क्या कानून बना रहा है उधर, डिसऑर्डरली बिहेव, जो हो सकता है मेरे को लड़ाई लड़ने के लिए जाने के लिए बोला होगा, बंदूक उठा के वो मैं नहीं जाऊंगा करके बोला होगा, कानून तो यही है, लेकिन वो अपने घर के लिए वो तो वहाँ नहीं दिखा रहा। तो बोले सर ऐसे नहीं करना चाहिए, तो बोलेंगे देखो आपको जाना तो चले जाओ, नहीं तो इसको हम कठोर और बनाएंगे, हम आपको बताएंगे तुमने और कुछ कर दिया, ठीक। तो इसी जैसा वो बाहर ऐसे कई लोग सेना का घूम रहा है। यही गुलामी प्रथा आज भी अंग्रेज का कानून उसके अंदर है, उसी को भी बदलने के लिए हमने बार बार सरकार के गुहार करा रहा है, लेकिन उस कानून से फायदा अफसर को है, लेकिन हमारा हर संगठन के ऊपर अफसर बैठा हुआ है। तो ये किसी भी जगह पर ये बिल्कुल उजाला नहीं होता है। हमारे लिए हमारा आवाज़ उठाने के लिए अपना एक संगठन चाहिए, जेसीओ जवान का खुद का संगठन चाहिए, बिना अफसर का संगठन चाहिए। उसी के लिए पिछले पंद्रह साल से हम प्रयत्न कर रहा है। वो ये आपको ये दिख रहा है सबका सैनिक संघर्ष कमेटी, ये पंजाब में जन्म लिया था, सरदार जियों के बीच में जन्म लिया। तभी से लेकर पंद्रह साल तक वो अपना इस संगठन के अंदर जो अफसर को घुसने नहीं दिया। अफसर तो खुद ही नाराज है, वो तभी से लगा है इसको उखाड़ के फेंक दे, ये इससे कोई संगठन चाहिए नहीं। लेकिन हम लोगों ने आठ महीना यहाँ बैठ के हम देश के पूर्व सैनिकों को जगाया, अपना हक के बारे में उनको हमने समझाया, मांगने का तरीका समझाया। आप खुद ही पत्रकार हैं, आपको पता है जंतर मंतर पे या मनरेगा पार्टी भी आए थे, ट्रक ड्राइवर भी आए थे, स्कूल टीचर भी आए थे, रेलवे वाला भी आए थे। जो सत्तर दिन तक मनरेगा वाला यहाँ धरना दिया, लेडीज ने धरना दिया, सत्तर दिन का अनिश्चितकालीन थे, छोटे छोटे बच्चे को लेके गोद में, वो क्या मांग कर रहा था? तीन सौ रुपये उनको एक दिन का पगड़ी मिलता है, तीन सौ पचास कर ले। सौ दिन का जो वेतन, जो कोई साल के लिए सौ दिन का जो उसका नौकरी है, उसको डेढ़ सौ कर दे। सिंपल सी बात, सत्तर दिन बैठा बैठना पड़ा उनको यहाँ, लेकिन मांग करने के लिए जंतर मंतर पे आया, इतना गरीब लोग। लेकिन इसी के अंदर मैंने देखा इस आठ महीने के अंदर यहाँ किसी भी डिपार्टमेंट का, ना आर्मी नेवी, ये नहीं बोल रहा हूँ, किसी भी डिपार्टमेंट का कोई भी अधिकारी का टीम यहाँ हड़ताल करते हुए हमने नहीं देखा, जो कि साख सुविधा के साथ में सिर्फ अफसर रहता है हमारे हिंदुस्तान के अंदर।
उनके लिए कोई चीज़ पूछने की जरूरत नहीं है, जो कि हर जगह पर राज करता है इसी जैसा। सेना के अंदर तो बात अलग ही है, सेना का जवान गुलाम है, सेवारत जवान गुलाम है, वो आवाज़ नहीं उठा सकता है, बोल भी नहीं सकता है।
आपने सुना कि जो रिटायर्ड फौजी हैं, आर्मी के जवान हैं, उनके अंदर कितनी पीड़ा भरी हुई है। आखिर सरकार या आर्मी के ऊपर बैठे जो अधिकारी हैं वो इनकी मांगों को पूरा क्यों नहीं कर रहे हैं? इनकी गलती क्या है? ये तो अभी भी कहते हैं कि आर्मी के जवानों के साथ इतनी बदसलूकी होती है कि शायद उससे दुनिया अनजान होगी। हम आप अमन चैन के साथ लेते हैं क्योंकि ये हमेशा हमारी आपकी रक्षा के लिए बॉर्डर पर लगे रहते हैं। साफ इसमें कितना बड़ा खुलासा हुआ कि अगर हमको छुट्टी मिलती है, वो छुट्टी लेने के लिए भी हमें अपने आला अधिकारी के घर पर जाकर काम करना होगा, उनकी सेवादारी करनी होगी, नहीं तो हमारे हाथ में कटोरा आ जाएगा। सात लोग साथ इसलिए नहीं देते क्योंकि हमको निकालने के बाद सीधे उनके ऊपर आरोप लग जाएगा और उनके हाथ में कटोरा आ जाएगा। तो ये जो खुलासे हुए हैं ये वाकई में बहुत मार्मिक हैं और एकदम दिल दहल जाने वाली चीज़ें हैं। आप ये समझिए कि इस समय मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं जब इन्होंने ये खुलासा किया कि सेवादार के रूप में आर्मी के जवान जो तैनात होते हैं बॉर्डर पर, वो जाके अपने आला अधिकारियों के घर पे काम करते हैं, तब उनको सुविधाएं मुहैया कराई जाती है। सरकार की तरफ से चीज़ें मिलती हैं, लेकिन उसको लेने के लिए हमें जाकर पाँव दबाने पड़ते हैं जो हमारे आला अधिकारी हैं। कैमरामैन सरताज के साथ मैं Sudeep Rajput, news world India, Jantar Mantar.